नमस्कार, मेरा नाम वैभव है। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की कड़ी के अंदर मैं आपके सामने एक फुल्ली फर्निश्ड घर का वीडियो पेश करने जा रहा हूं। इस प्रोजेक्ट की सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये राष्ट्रीय राजमार्ग से लगभग 900 मीटर की दूरी पर है और ये मोस्ट हैपनिंग सेक्टर Sector 78 के अंदर है। मैंने मोस्ट हैपनिंग सेक्टर इसलिए कहा है कि आगामी अगले वित्त वर्ष के अंदर 2025 से 2026 के अंदर इसके अपोजिट सेक्टर Sector 80 के अंदर बैक टू बैक 10 लॉन्चिंग आने वाली हैं, जहां पर रेट 17 से अठारह हजार रुपये औसत प्राइस के ऊपर लॉन्च होगा। ये प्रोजेक्ट जिसको मैं आपके अंदर यूनिट दिखा रहा हूं, इसका नाम है Monsoon Breeze Sector 78 Gurgaon. इसके अंदर एक और सबसे बड़ी यूएसपी है, वो सबसे बड़ी यूएसपी इसके अंदर ये है कि अभी तक के अंदर मेरे जो अपने नोटिस के अंदर आया है कि इस प्रकार के रूम साइज किसी दूसरे प्रोजेक्ट के अंदर अवेलेबल नहीं है। प्राय हमने ये देखा है, चाहे जितना महंगा प्रोजेक्ट होता जाता है वहाँ रूम के साथ कॉम्प्रोमाइज होता जाता है, लेकिन यहाँ पर स्टैंडर्ड साइज जो है बारह बाय पंद्रह, बारह बाय तेरह और बारह बाय सोलह रूम साइज है इसके। इसके अलावा इसके अंदर थ्री बेडरूम, टू टॉयलेट और वन pooja room या स्टोर रूम दिया गया है। यहाँ पर जो विक्रेता हैं उन्होंने अपनी तरफ से साल भर पहले पूरा का पूरा इंटीरियर का काम कराया है। आप ये देखेंगे कि इस पूरे वीडियो के अंदर कहीं भी कोई seepage का मार्क नहीं है, टेस्टफुली काम कराया गया है, सिंपल सोबर रखने की कोशिश करी गई है, कंप्लीट modular kitchen है, नीचे की फर्श की टाइलिंग भी सारी चेंज कर दी गई है, अंदर की तरफ सारे टॉयलेट्स भी पूरे के पूरे रिफर्निश करे गए हैं। एक अच्छा फील आता है घर के अंदर जाके देखने के अंदर। अगेन मैं ये बात कहना चाहूँगा, दोहराना चाहूँगा, ये उन लोगों के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है जिन लोगों के पास इंटीरियर के लिए टाइम नहीं है, जिनको इंस्टेंट पोजीशन चाहिए और जो ये चाहते हैं कि हमारा दो करोड़ के बजट के अंदर अगर कोई चीज़ आती है तो निसंदेह ये एक बहुत बढ़िया ऑप्शन उनके लिए होगा। तो शुरुआत करते हैं वीडियो टूर की। घर के बाहर फैंसी डोर लगा हुआ है, पूरा जो विक्रेता है उन्होंने सारा मेकओवर किया है। घर के अंदर एंट्री करते ही शू रैक और अदर सामान के लिए जगह बनाई गई है, साथ में मॉडिफाइड किचन दी गई है। इस किचन के अंदर हमारे पास डिलीवरी काउंटर रखा गया है। एंटर करते ही ये एंट्रेंस फॉरेज के ऊपर भी इन्होंने एक लाइट का प्रोविजन रखा है। किचन के अंदर चलते हैं। किचन के अंदर lower cabinet, upper cabinet, sink और साथ में जो बाहर एक्स्ट्रा बालकनी थी उसको इन्होंने इसको कवर कर दिया, जिसमें दोनों तरफ स्टोरेज और वॉशिंग मशीन का एरिया बन गया। इसके बाद सामने भी इन्होंने फ्रिज को अंदर लिया है, क्योंकि प्लेसमेंट इस प्रकार से घर की करी गई है आसानी के लिए। ये काउंटर बनाया गया है modular kitchen और chimney के साथ, hob के साथ, डिलीवरी काउंटर पंखे के साथ। चलते हैं ड्राइंग रूम की तरफ।
ये ड्राइंग रूम का साइज़ जो है 20 बाय तेरह के करीब का है, पूरा कंप्लीट, जिसमें ड्राइंग रूम और डाइनिंग रूम आता है। सामने की तरफ एक ये छोटा बार काउंटर बनाया हुआ है। ये पूरा फुल साइज़ के यहाँ पर आपके एट सीटर सोफे लगे हुए हैं। ऊपर पीओपी का काम, सूदिंग लाइट, सबका प्रोविज़न किया गया है। साइड में आते हैं, ये pooja room में इन्होंने अपना कन्वर्ट करा हुआ है, ये आपकी मर्जी के ऊपर निर्भर है। आप pooja room रखना चाहें pooja room रखें या इसको स्टोर रूम में कन्वर्ट कराना चाहें कर सकते हैं। ध्यान दें जो नीचे की फ्लोरिंग है वो पूरी की पूरी चेंज करा दी गई है, रिवैम्प करा गया है वुडन टेक्सचर के अंदर। अब बढ़ते हैं अंदर गैलरी की तरफ, तो सबसे पहले कॉमन टॉयलेट आता है। वॉल टू वॉल ऊपर से लेके नीचे तक पूरा का पूरा यहाँ पर टाइल्स का वर्क करा गया है और ऊपर बहुत खूबसूरत लकड़ी का काम कराया गया है। ग्लास पार्टीशन लगा हुआ है, वैनिटी, साथ में पावरफुल इन्होंने सिस्टम लगाया हुआ है, गीजर है। बाहर की तरफ चलते हैं, सबसे पहले बेडरूम की तरफ एंट्री करते हैं। इसका साइज़ है ट्वेल्व बाय फिफ्टीन का साइज़ है पूरा। इसके अंदर आप ही देख रहे हैं मास्टर बेडरूम, मास्टर साइज़ का बेड रखा हुआ है, सिक्स बाय सिक्स की लेंथ एंड विड्थ का। सामान रखे होने के बावजूद आप देखते हैं कि फ्री ओपन स्पेस दो से ढाई फीट का तीनों तरफ मिला हुआ है। ये बाहर की तरफ की बालकनी का नज़ारा है, विंडो का नज़ारा है। सामने बच्चे का रूम उन्होंने डेवलप करा हुआ है, तो उस हिसाब से study table का भी प्रोविज़न रखा गया है। ये एसी बिल्कुल नया है, लगभग सात से आठ महीने पुराना। उसी के एडजॉइनिंग दूसरा बेडरूम आता है। इसका साइज़ लगभग बारह बाय सवा तेरह के फीट के करीब का आता है। यहाँ भी फुल स्टोरेज का प्रोविज़न रखा गया है। पीछे की तरफ यहाँ पर वॉल टू वॉल पूरा का पूरा वार्डरोब का स्पेस बनाया हुआ है।
अब हम जा रहे हैं मास्टर बेडरूम की तरफ। मास्टर बेडरूम के वॉकवे के अंदर वॉकवे क्लोजेट लगी हुई है। ये भी ऊपर से लेके नीचे तक बेहद खूबसूरत वाइट कलर और गोल्डन कलर की मैचिंग के अंदर बनाई गई है। मास्टर बेडरूम का साइज जो अंदर का है 12 बाय 16 फुट के करीब का है। यहाँ भी पूरा स्टोरेज रखा गया है। डिसेंट सारा अधिकतर जो interior work करा गया है बेडरूम के अंदर अधिकतर वाइट कलर के अंदर कंडक्ट किया गया है। ग्लोसी फिनिश है, TV cabinet है, वुडन फ्लोरिंग अगेन चेंज है यहाँ पर। यहाँ से ये बालकनी की तरफ मैं आपको लेकर चल रहा हूँ। बालकनी के अंदर भी इन्होंने काम करा है। नीचे टाइल्स तो कंपनी ने प्रोवाइड करी थी, लेकिन साइड का टेक्सचर्स सब चेंज करा दिए जिससे कि क्लीनिंग आसान हो। सामने एंट्रेंस गेट है। यहाँ से आपको जो एक्चुअल व्यू आ रहा है सामने की तरफ अल्टीमा दिखाई दे रहा है, प्राइमस दिखाई दे रहा है और हरे भरे ग्रीन फील्ड दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से चलते हैं मास्टर टॉयलेट की तरफ। ये मास्टर टॉयलेट है, ये भी पूरा रिवैम्प करा हुआ है। वाइट और ब्लैक टाइल्स का टेक्सचर दिया गया है, गीजर है, सिस्टर्न है, ये पूरा ग्रेनाइट का स्लैब काउंटर लगा हुआ है, साथ में ग्लास पार्टीशन दिया गया है। तो इस प्रकार से घर का पूरा होता है। यहाँ पर ये property रजिस्टर्ड है, बैंक लोन की फैसिलिटी है, साथ ही इसमें एक कवर्ड कार पार्किंग का प्रोविज़न भी मिलता है। इससे अधिक जानकारी के लिए या विजिट के लिए आप हमें सीधा संपर्क कर सकते हैं 9899124305। Thanks.